हम इंसान खुद की बनाई हर चीज़ पर बहुत नाज करते हैं। जैसे क्रॉस ब्रीडिंग करके हम नया डॉग ब्रीड बना लेते हैं, वैसे ही वाइल्ड एनिमल का हाइब्रिड करके नया जानवर बना लेते हैं। जैसे जंगल के दो एपेक्स प्रेडेटर लायन और टाइगर का क्रॉस ब्रीड करके लाइगर और टाइगन बना लिया, वैसे ही कुदरत भी कभी कभी हाइब्रिड टाइप एनिमल बना देती है, जो पूरी तरह से कुदरती होने के कारण बहुत आसानी से एनवायरनमेंट को अडॉप्ट कर लेते हैं। तो आज हम एक ऐसे ही जानवर के बारे में बात करने वाले हैं जिसका बॉडी स्ट्रक्चर हाइना की तरह होता है और बॉडी साइज एक घोड़े के बराबर होती है, जिसके पास सींग पहाड़ी बकरी की तरह होते हैं, वहीं नाम में गाय जुड़ा होता है, मगर कुछ लोग इसे एशियन एंटीलोप भी कहते हैं। हम बात कर रहे हैं nilgai के बारे में, जिसे Blue Buck या Indian antelope भी कहा जाता है। ये जानवर इतिहास से ही अपने विशेष नाम और नाम के कारण काफी उलझनों में रहा है। आज हम इस जीव के बारे में कुछ गजब की बातें बताने वाले हैं जो शायद आपने इसके बारे में कभी सुनी ना हो। तो वीडियो के एंड तक रुकना और हमें आपका फेवरेट एनिमल ज़रूर बताना जिस पर हम स्पेसिफिक वीडियो बना सकें। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। nilgai बॉविडाए फैमिली से बिलोंग करने वाला एक अद्भुत जीव है। एशिया के अलावा कहीं और नहीं पाए जाते ये जीव। कम पानी पीकर भी जिंदा रह सकते हैं, इसीलिए रेगिस्तानी इलाकों में खासकर बहुतायत में देखे जा सकते हैं। भारत के राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार जैसे राज्यों में इनको देखा जा सकता है। वैसे ये अद्भुत जीव पाकिस्तान और नेपाल में भी पाए जाते हैं। इन्हें घने जंगलों और पहाड़ों पर नहीं पाया जाता और इन्हें खुले घास के मैदानों में रहना पसंद होता है। साथ ही nilgai ज्यादातर फार्मिंग लैंड पर विचरण करती देखी जा सकती हैं। nilgai के आगे के पैर पिछले पैरों से ज्यादा लंबे होते हैं, इसी कारण से इसके शरीर घोड़े की तरह दिखाई देता है और कदकाठी में लगभग घोड़े के बराबर होती है। एक वयस्क nilgai की ऊंचाई पाँच फीट तक या उससे भी ज्यादा हो सकती है। नर मादा से शरीर और वजन में ज्यादा होते हैं। जहां नर का वजन ढाई सौ किलोग्राम होता है, वहीं मादा का वजन दो सौ पंद्रह किलोग्राम तक हो सकता है। नर का रंग नीला होता है, इसीलिए इस जानवर को nilgai भी कहते हैं। मादा का रंग नीला ना होकर भूरा होता है। रंग की तरह सींग में भी फर्क होते हैं, जिसमें ज्यादा फर्क पता कर पाना मुश्किल होता है। कुत्ते की तरह इस खूबसूरत जानवर के सूंघने की शक्ति बहुत अच्छी होती है और सुनने में उतना ही कमजोर होता है, जिस कारण इसे हमेशा जंगली जानवर जैसे बाघ, तेंदुए और लकड़बग्घे से खतरा बना रहता है। इन सबसे ज्यादा इसे इंसानों द्वारा भी शिकार किया जाता रहा है। nilgai आमतौर पर शांत होते हैं, मादा कभी भैंस की तरह रंभाती भी है। वैसे ये शाकाहारी जीव ज्यादातर झुंड में ही पाए जाते हैं। कभी कभी नर अकेले विचरण करते देखे जा सकते हैं। आपस में लड़ते हुए किसानों की फसल तक को बर्बाद कर दिया जाता है। इसी कारण इन्हें किसानों का दुश्मन भी माना जाता है और वो इसे अपने खेतों से भगाने में लगे रहते हैं। इसके अलावा इतिहास में इस जीव का बहुत ज्यादा शिकार हुआ है, जिस कारण से ये आज विलुप्ति की कगार पर पहुंचने वाले हैं और कई जगह से विलुप्त हो चुके हैं। वैसे ये जीव काफी जगह से विलुप्त हो चुके हैं और आज अपने अस्तित्व की लड़ाई भारत में भी लड़ रहे हैं। आपका क्या मानना है इस बारे में, वो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और आप जहां से बिलोंग करते हैं वहां इस जानवर को किस नाम से बुलाते हैं वो भी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।